Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to N C E R T the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class eight की Hindi book Vasant chapter four deewano ki hasti. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे channel N C E R T the mind को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि ncert से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर के जो इस कविता के कवि हैं उनका नाम है भगवती चरण वर्मा। उन्होंने बहुत ही अच्छी कविता लिखी है deewano ki hasti. तो आप लोग इसे ध्यान से सुनिए। तो देखिए क्या बोला जा रहा है कि हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले, आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो देखिए इस कविता में कवि कहते हैं कि उनका स्वभाव मस्त मौला है, वह एक स्थान पर टिके नहीं रहते, वे जहाँ भी जाते हैं चारों तरफ खुशियाँ फैल जाती है। कवि जहाँ धूल उड़ाते हुए जाते हैं वहीं चारों तरफ प्रसन्नता का माहौल हो जाता है। कवि रमता जोगी हैं, वह मन में उत्पन्न भावों की भांति कभी खुशी का संदेश तो कभी आंखों में बहते आंसू की तरह सब जगह फैल जाता है। कवि कहते हैं कि वे इतनी जल्दी आते जाते रहते हैं कि लोगों को पता ही नहीं चलता कि वे कब आए और कब चले गए। अब देखिए आगे है, किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले, दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। तो देखिए इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि संसार जब कवि से जानना चाहता है कि अब वो किस ओर जा रहे हैं तो वे कहते हैं कि ये मत पूछो कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्योंकि मेरी कोई निश्चित मंजिल नहीं है, मैं चलता हूँ क्योंकि यह मेरा स्वभाव है। कवि कहते हैं कि वो संसार से कुछ ज्ञान लेकर और कुछ अपने पास से देकर जा रहे हैं। कवि का स्वभाव चलने का है, परंतु वह जहाँ रुकते हैं वहाँ लोगों से प्रेम भरी बातें करते हैं तथा उनकी बातें सुनते हैं और उनसे अपना तथा उनका सुख दुख बांटते हैं तथा सुख दुख रूपी अमृत का घूंट पीकर वह फिर नए सफ़र पर चल देते हैं।
हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उड़ पर ले असफलता का भार चले। अब अपना और पराया क्या, आबाद रहें रुकने वाले। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। तो कवि इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि यह जो दुनिया है, दुनिया के लोग भिखारियों की तरह कुछ ना कुछ मांग करते रहते हैं। भिखारी की आदत मांगना होती है। इस दुनिया के लोगों को उन्होंने भिखमंगे कहा है। भिखमंगों की इस दुनिया में अपनी मन मर्जी से अपना प्यार लुटाकर चले हैं। वे अपने हृदय में यही एक निशानी लेकर आगे चले हैं। उन्होंने जीवन में असफलता भी पाई है, हार भी मानी है, लेकिन उसका बोझ स्वयं ही उठाया है, उसका बोझ किसी पर नहीं डाला है। अर्थात उसके लिए जिम्मेदार किसी अन्य व्यक्ति को नहीं मानते हैं। जो अपनी मंजिल पर रुके हैं वह आबाद रहे, बस बसे रहे, यही आशीर्वाद देते हैं। कवि कहते हैं कि हम स्वयं ही अपने इन बंधनों में बंधे थे, अपनी स्वतंत्रता से, अपनी मर्जी से, और हम स्वयं ही यह बंधन तोड़ आगे चल निकले हैं। कवि का यह मानना है कि वे संकल्प संकल्प किस्म के मस्त मौला आदमी दीवाने कभी किसी बंधन में नहीं बंधे हैं। अगर बंधे हैं तो वह अपनी मर्जी से, और अब वो आगे बढ़ निकले हैं, अर्थात बंधनों को तोड़ चले हैं, तो भी वे अपनी मन मर्जी से ही उन बंधनों को तोड़कर आगे बढ़े हैं। वह स्वयं ही इस बात का अफसोस जताते हैं, अपने जीवन में इस बात की हार मानते हैं कि वे कभी भी एक सांसारिक व्यक्ति नहीं बन पाए, एक सांसारिक व्यक्ति का सुख नहीं भोग पाए। तो ये था आपका कविता जो कि भगवती चरण वर्मा ने लिखा है। तो ये बहुत ही अच्छी कविता है, तो आप लोग को समझ में आ ही गया होगा। तो बच्चों, आप लोग इस कविता को बार बार पढ़िए और इसका जो मीनिंग बताया है मैंने उसे भी समझने की कोशिश कीजिए। तो और अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा तो आप N C E R T the mind को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आप तक पहुंचते रहे। और अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ पा रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप वो भी वो भी मुझसे कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। और बच्चों, इसका जो प्रश्न उत्तर है वो मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगी। तो चलिए अब हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.